वेले दोस्तों को टेश्टी वित संतुष में आप शवी का श्वागत है आप सब के लिए रादे रादे चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं जटपड बनने वाली टेश्टी और कम ओईल वाली रेसिपी लेकर आएं यह हम पापड और आलू से यह नस्ता बनाएंगे आप ज यह ने रहे पेजों के लंज में रख सकते हैं और यह हमने 4-5 आलू ले लिए है यह वॉल करके डूंढ करके छील लिया था और ये हमने एक बावल ले पशंद आए तो लाइक किया करें दोस्तों के जदा ज़्यार करें और यह देखिए आलू को हमने मेश कर लिया यह पापड़गी आप रेसिपी एक बार जरूर ट्राइ करें इतनी टेश्टी बनती है कि एक बार आपने बना ली तो बार बार यही रेसिपी बनाएंगे और य इसमें हलका सा हमने नमक डाल दिया जिससे यह राई और कड़ी पते इसके चटकेंगे नहीं नहीं तो कड़ाई से बहुत बाहर आते हैं और यह हमने राई डाल दिया एक चमच और कड़ी पते इसमें कम चटकते हैं यह आपने नमक डाल दिया इसमें तो नहीं तो बहुत इस थेटे उपर भी आते हैं इसलिए आप नमक इसमें जरूर टाला करें वडों साथ करति कि प correction करर डिया अजलए शेखने सरह रायो पडिपती के लिए और इसमें यह हम आलू मैस कर डालेंगे यह इतना टेश्टी मसाला बनीगा या आप किसे भी रेसिपी में भी इस तरह से ट्राइब कर सकते हैं आलू का मसाला और यह देखिए आलू हमने इसमें डाल दिया है आलू को हम थोड़ा सा वी इसमें मिक्सट कर लेते आच्छे से इसे 2-3 सेकंड के लिए बुंज लेते हैं फिर इसमें हम मसाले ढालेंगे और मसाले हम इसमें नमक टिस्ट के अनुसर डालाया है इसमें कम डालेंगे क्योंकि हमने ओईल में भी नमक डाल दिया था हल्दी आतचमबर डाल दिया लाल मिस्ट जैसे तीका खाते हैं आप उस तरह से आप डाल सकते हैं और इसमें हम अमचूर पाडर आपके पास तो डाल लें पर अप्रसेट पर अपमरे गणाव रहां पसंद आती हैं पसंद आती है तो लाइक करें जात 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 किया करें दोस्तों के साथ फैमली के साथ और यह मसाला हमारा ठंडा हो गया है अलू वाला और यह हमने थोड़ा सा अलू का मसाला ले लिया था और इस तरह से हम जो आपको डिजाइन आती है वह आप इसे बना सकते हैं यह हम चौक और से बना लेंगे और अगर नहीं है तो आ और इसे हम बना कर रख लेते हैं पहले टिक की बनाएं इसके फिर साइट से इस तरह से दवा दें फिर यह चौक और हो जाएगा और इसी तरह से हम आपको दूसरा बना कर रखा बनाते हैं यह देखिए इस तरह से थोड़ा साइट से इस तरह से कर दें फिर इसे यह चौक बनके तैयर हो जाएगा और इसी तरह से हम सारे इसके आलों के ये नास्ता बनाकर रख लेते हैं और ये देखिए बनके कितना सुन्दर लग रहा है और आप ऐसे ही खा सकते हैं इसे ऐसा लग रहा है और ये देखिए हमने पापड ले लिया है पापड ये उड़त के दाल वाले पापड है और ये हमने एक थाले में पानी ले लिया है और पानी को हम इसमें पानी में ये पापड को हम डिप करेंगे इसे पापड को ज्यादा देर पानी में ने रखना है नहीं तो ये गल जाएगा और इसे हम नास्ता बनाने में थोड़ इसे पानी में डाल के नहीं रखें और इसके ये पानी एक्ट्रा वो इसे खड़ा करके इसका पानी ये निकल जाता इस तरह से और ये देखिए पानी नहीं रहना चाहिए पापड में नहीं तो नास्तामारा बिकर बनेगा ये हमने ये आलू की डेजाइन बना कर रखे थी व करें और यह देखिए बिल्कुल फेटी जैसा यह नास्ता लगता है एक बार इसे जरूर ट्राइब करें इतना टेस्टी और इसे आप बच्चों के टिफिन में भी रख सकते हैं और आप इसे डी फ्राइब जैसे करना चाहें वैसे आप कर सकते हैं एक चमच ओयल में भी यह नास्ता बन जाता है और यह देखिए इस तरह से हम आपको दूसरे बना कर दिखाएंगे और यह देखिए पापड ले लिया है पानी को हमें एक दू सेकंड को ही डालना है ज्यादा नहीं डाले नहीं तो यह पापड हमारा बहुत जल्दी गल जाते हैं और बेकार हो जाए यह आप इस बात का खास करके दियान रखें और यह इसी तरह से हम दूसरे पापड का बना लेते हैं और यह देखिए बीच में हमने यह आलू के बना कर रखे थे और इसी तरह से हम पहले फॉल्ड कर दें साइट से पापड को आप इसे तवीप थोड़ा सा ओड़ा नगा कर भी सेख सकते हैं कम ओड़ आME महतं हैं तो इसी तरह से हम सारा नास्ता बनाकर तयार कर लेते हैं यह देकी नास्ता मार कीतना सुंधर बनकर तयार घॉआ है अगर आपने यह पहली गार रेशिपी देखी है ओन नहीं हैं तो आप जरू सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और ज्यादा ज्यादा श्यायर किया करें और मैं वहती कम सामान में आपको नास्ते की रेसिपी बताती हैं घर की किचेन में जो सामाने बाहर से लाने की कोई भी वह नहीं है और यह देखिए हम थोड़ा सा ओयल इस पर बुरिश में इसे बना सकते हैं और यह नहीं है तो कोई बात नहीं आप तभी में यह कड़ाई में भी बना सकते हैं और यह देखिए हलका सामने इस पर ओयल लगाया है ज्यादा ओयल नहीं लगाया है इसे हम इयर फ्रायर में बनाएंगे इसलिए ओयल लगाया है और आप तभी में तो पहले से ओयल नहीं लगाएं आप तभी पर ही ओयल लगाएं और यह देखिए हमने एयर फ्रायर का वो ले लिया है जा उस पर यह जाली आती है इससे रख लें इसमें सेट कर लें और इसके ओपर यह ओयल लगा कर रखा था वो नीचे रखें इतना क्रिस्पी और टेश्टी नास्ता बनेगा और बहुत कम ओयल में एक चमच में नास्ता बन के तयार हो जाता है और किसी के पास नहीं होता है ऐसा नहीं है और किसी के पास हो तो आप तभी पर भी बना सकते हैं ऐसा नहीं है यही हो तभी नास्ता बनेगा और इसे श्टा इसे ओन कर देते हैं और टाइम सेट कर दें यह तेंचार मिनट में बनके तयर हो जाता है और यह देखिए हमने ओन कर दिया है तिन चार मिनट हो गए है और यह नास्ता हमारा जिर्पट बनके तयार हो जाएगा और यह देखिए कितना क्रिस्पी लग रहा है और बिल्कुल ओयली नहीं है यह आई यह अब लोगों कुछ जादा जादा इस रेसिपी को प्यार दें और शियर करें यह तयार हो गया है हमारी रेसिपी कैसी लगी आप कमेंट में बताएं अगर अच्छी लगी तो लाइक किया करें दोस्तों के शाद ज्यादा ज्यादा शियर करें और भी आपको रेसिपी को चाहिए आप कमेंट में बताया करें थैंक यू सू मज टेक के वाई फिर मिलते हैं बडियो पर